पंदर महिने बाद क्रिकेट के मैदान पर वापसी करेगा दिल्ली का यह दबंग खिलारी CS के RCB MI में डर का महाल इस खिलारी ने दिल्ली को पहली बार IPL का चेंपियन बनाने की खाई कसम डेविड वारनर के साथ हुआ भिदभाव यनसीये ने दे दी बहुत बड़ी खुसकवरी खुसी से नाचने लगे इस खिलारी के करोरो फैंस रोहित कोली धोनी के अभी से छूटने लगे पसीने इस बार का IPL सुरू होने का फैंस बहुत ही ज़्यादा बिसबरी से इंतजार कर रहे हैं IPL के हर एक टीम के खिलारी क्रिकेट की 22 गच की पट्टी पर तबाही मचाने के लिए अपनी कमर पूरी तरह से कस लिये हैं इसी बीज दिल्ली के एक दबंग खिलारी की भी इस बार के IPL में वापसी होने जा रही है दिल्ली का यह खिलारी अकेले दम पर किसी भी सिचुवेसं पर मैच की कहानी को पलटने की पूरी हिम्मत रखता है करीब 15 महीने बाद जब से इस खिलारी ने IPL 2024 में खेलने का अयलांग किया है तबी से कोहली रोई दोनी समेत कई खिलारीों के पसीने छूटने लगे हैं इस खिलारी ने कसम खा लिया है कि इस बार दिल्लाई कैपिल्स को IPL का चैंपियन बना के रहूंगा दोस्तो यह खिलारी घायल सेर की तरह मैदान में उतरने के लिए पूरी तरह से तयार हो गया है करीब 15 महीने बाद यह खिलारी क्रिकेट के मैदान पर दुबारा से घायल सेर की तरह वापसी करने के लिए पूरी तरह से तयार है जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ डेलाई कैपिल्स की तरफ से IPL में तबाही मचाने वाले रिसब पंद की दोस्तो आज से करीब 15 महिने पहले एक कार दुरगटना के दरवान रिसब पंद का बुरी तरह से एक्सीडेंट हो गया था उस एक्सीडेंट से ऐसा लगा था कि रिसब पंद का बचना काफी ज़्यादा मुस्किल है ऐसा लग रहा था कि रिसब पंद की जिंदगी अपूरी तरह से तबाह हो जाएगी और रिसब पंद दुबारा से कभी भी क्रिकेट के मैदाम पर वापसी नहीं कर पाएंगे लेकि लेकिन दोस्तो एक चमतकार की वज़ा से रिसब पंद को दुसरी जिंदगी मिली थी और भगवान के आसीरवास से रिसब पंद की मौत होने से बच गए थी और सभी लोग यह बोल रहे थे उस समय की रिसब पंद का क्रिकेट के मैदाम पर वापसी कर पाना काफी मगर दोस्तो रिसब पंद ने 15 महिने तक कड़ी मिहनत करने के बाद दुबारा से क्रिकेट की मैदाम पर वापसी करने जा रहे हूं दिल्ली कैपिल्स के कप्तान रिसब पंद को बेंगलूरू इस्थिद नेशनल क्रिकेट अकेडमी से मैच के लिए फिटने आईपिल 2024 में खिलते हुए दिखाई दे सकते हैं 26 वर्षी रिसब पंद पिछले साल के आईपिल में सामिल नहीं हो पायत है एक्सीडेंट की वज़ा से लेकिन अब हुआ कैपिटल से जोडने के लिए पूरी तरह से तयार हो गया है 26 साल के इस्टार विकेट कीपर बले बाज रिसब पंद ने 2016 में आईपिल में डेब्यू किया था रिसब पंद ने अब तक 98 आईपिल मैच खेले हैं रिसब पंद ने 148 के स्ट्राइक रेट से बले बाजी करते हुए 28-38 रन ठोके भी है आईपिल में पंद के नाम आईपि 271 रन बना हैं वंडे में 34 की आउसस से 865 रन बना हैं वहीं T20 में पंद ने 126 के स्ट्राइक रेट से 987 रन ठोके हैं